भ्रंश क्या है? यदि दो चट्टानी खंडों की क्षैतिज दिशा में गति हो, चाहे एक दूसरे की ओर हो या एक दूसरे से विपरीत हो, वो चट्टानी खंड एक दूसरे के सहारे खिसकें तो उनके बीच में यदि कोई दरार का निर्माण हो तो उसको हम कह सकते हैं क्या? भ्रंश। सामान्यतः भ्रंश तनाव बलों के कारण बनते हैं। किसके कारण? तनाव के कारण। जैसे ये कोई एक चट्टानी खंड है, इस चट्टानी खंड में यहां पर इन दो तलों के सहारे विस्थापन हुआ और विस्थापन होने से ये मान लीजिए एक भाग इधर खिसका, एक थोड़ा इधर खिसका और दोनों के बीच वाला हिस्सा था वो थोड़ा नीचे खिसक गया, तो बीच में ये क्या बन गया? भ्रंश बन गया। ऐसे बन सकते हैं। या मान लीजिए ये कोई एक चट्टानी खंड था और इस चट्टानी खंड के सहारे यहां पर कोई तनाव या तनाव की या संपीड़न की क्रिया हुई, जिसके कारण ये एक दूसरे के अगल बगल से खिसके और अगल बगल से खिसकने से हो सकता है कि दोनों के बीच में एक गैप बन जाए, तो इसको भी हम क्या कह देंगे? भ्रंश कह देंगे। दो तलों के सहारे यदि दो खंडों के खिसकने से बीच का भाग नीचा धंस जाए तो एक चौड़ा भ्रंश बन सकता है, लेकिन किसी चट्टानी खंड का दूसरे चट्टानी खंड के साथ में विस्थापन होगा तो उस विस्थापन से कोई न कोई दरार का निर्माण हो सकता है, उसको हम कहेंगे क्या? भ्रंश। ये तो दोनों खंडों के दूर जाने से हुआ है। अगर ये दोनों खंड एक दूसरे की ओर आते तो इसमें स्थिति ऐसे बन सकती थी। इसमें स्थिति क्या हुई है? एक दूसरे की ओर आए हैं, तब भी देखते हैं कि एक खंड दूसरे खंड से ऐसे ऊपर उठ गया है या साइड में चला गया है, तो भी क्या बन गई है यहां पर? भ्रंश बन गई। तो ये तो क्या हो रहा है? संपीड़न, और ये क्या है? तनाव। भ्रंशों का निर्माण सामान्यतः तनाव से होता है, लेकिन कई भ्रंश संपीड़न के कारण भी बनते हैं। अब ये जो कोई भी चट्टानी खंड है उसमें जो भ्रंश बनेगा, उस भ्रंश में हमें कौन-कौन से अंग देखने को मिलेंगे? भ्रंश के अंगों का भी प्रश्न होता है, वलन के अंगों का भी प्रश्न आपको किया जा सकता है। भ्रंश के अंगों की यदि बात करें तो सबसे पहले तो हमें जानकारी लेनी है भ्रंश रेखा, फॉल्ट लाइन। वह रेखा जहां से दो चट्टानी खंड एक दूसरे के सहारे गति करेंगे। तो चट्टानी खंड की सतह पर दिखने वाली उस रेखा को हम कह देंगे क्या? भ्रंश रेखा। जैसे ये एक चट्टानी खंड है और इस चट्टानी खंड में आपको यहां पर ऐसा देखने को मिला कि ये एक दूसरे से दूर जाएंगे, तो आपको इस चट्टानी खंड पर एक रेखा देखने को मिली है। क्या है ये? भ्रंश रेखा। यदि ये दोनों चट्टानी खंड इस रेखा के सहारे खिसके तो इन दोनों के बीच की जो फेस है, सरफेस है, उसको हम कहते हैं भ्रंश तल। क्या कहते हैं? भ्रंश तल, फॉल्ट प्लेन। जैसे ही ये खंड एक दूसरे से अलग हुए, ये एक दूसरे से अलग हुए, तो हमें यहां भ्रंश तल दिखने लग गया। अब इस बात को हम ऐसे समझ लें जैसे ये दो चट्टानी खंड हैं, ये दोनों यहां से एक दूसरे से अलग होंगे। अब आपको केवल सतह पर एक रेखा दिखाई दे रही है, क्या नाम है इसका? भ्रंश रेखा। इधर भी देखें तो आपको एक लाइन दिखाई दे रही है जिसके सारे एक दूसरे से अलग होंगे, तो ये क्या है? भ्रंश रेखा। लेकिन इस भ्रंश रेखा के सहारे इन दोनों खंडों के बीच में जाएं तो ये क्या है? भ्रंश तल है। ये क्या है? दोनों भ्रंश तल, ये इस खंड का और ये इस खंड का। यदि ये चट्टानी खंड ऐसे एक दूसरे के सहारे गति करें तो भ्रंश तल बाहर दिखने लग जाता है, नहीं करें तब तक नहीं दिखता। गति चाहे किधर भी करें, चाहे एक खंड ऊंचा जाए, चाहे एक नीचा जाए, चाहे ये ऊंचा चला जाए, ये नीचा चला जाए, इधर से दिखने लग जाएगा। या ऊंचे नीचे नहीं जाए, ऐसे साइड में खिसक जाए तो भी भ्रंश तल आपको दिखेगा।
या साइड में भी खिसक जाएं और ऊंचे नीचे भी हो जाएं तो भी दिखेगा। तो गति किसी भी तरीके से हो सकती है दो खंडों में, एक दूसरे की ओर जा सकते हैं, एक दूसरे से दूर जा सकते हैं। जैसे ये दो चट्टानी खंड हैं, ये यहां से अलग होंगे, सतह पर दिखने वाली इस रेखा को हम कहेंगे भ्रंश रेखा। भ्रंश रेखा के सहारे जब अलग होंगे तब आपको जो फेस दिखेगा उसका नाम है भ्रंश तल। हालांकि भ्रंश तल होता तो भ्रंश के अंदर है ही, लेकिन सामान्यतः जब तक चट्टानी खंड खिसकता नहीं है तब तक आपको भ्रंश तल दिखाई नहीं देता। आप कल्पना कर सकते हो, जैसे हमें अभी पता है कि इन दोनों खंडों के बीच में जो तल है, फेस है, वो क्या है, भ्रंश तल है, लेकिन दिख नहीं रहा है। भ्रंश रेखा जरूर दिख रही है कि इधर से विभाजन होगा, इधर से खिसकेंगे, या यहां से दिख रहा हो सतह के ऊपर कि यहां से खिसकेंगे। अब हो सकता है कि ये एक दूसरे की ओर खिसक जाएं, ये तो क्या हो गया, संपीड़न। संपीड़न होगा तो भी दोनों के बीच का ये जो तल था वो दिखेगा, और ये एक दूसरे से दूर चले गए, दूर चले गए तो भी जो बीच का तल है वो दिखाई देने लग जाएगा। तो भ्रंश रेखा के सहारे जब चट्टानी खंड गति करते हैं तो भ्रंश तल हमें दिखाई देने लग जाता है। वह तल जिसके सहारे दोनों खंड एक दूसरे से दूर या एक दूसरे की ओर खिसकते हैं, उस तल का नाम है क्या, भ्रंश तल। अब उसके बाद में अगला अंग आपके सामने आता है, वो है ऊर्ध्वपाती खंड व अवपाती खंड, upward block and downward block. यदि दो चट्टानी खंड एक दूसरे के सहारे ये मान लीजिए कोई भ्रंश रेखा है और इस भ्रंश रेखा के सहारे जो तल है वो है क्या? भ्रंश तल। गति करेंगे तो वो भ्रंश तल आपको दिख जाएगा। पहले खंड में मान लीजिए गति हो रही है विपरीत दिशाओं में और दूसरे खंड में गति हो रही है एक दूसरे की ओर। विपरीत दिशाओं में गति हुई और यहां पर ये गति हुई है एक दूसरे की ओर। दोनों ही स्थितियों में आपको भ्रंश तल दिख रहा है। ये यहां दिख गया, यहां पर यहां दिख गया। ये तो बना है किसके कारण? तनाव के कारण, और ये बना है किसके कारण? दबाव के कारण। अब एक बात ध्यान रखने की है, तनाव के कारण भ्रंश बनेगा तो चट्टानी खंडों ने जितना एरिया रोक रखा था उसकी तुलना में बढ़ जाएगा, और दबाव के कारण बनेगा तो जितना स्थान उन्होंने घेर रखा था उसकी तुलना में कम में आ जाएंगे। अब देखो दोनों ही स्थितियों में एक खंड नीचे हो गया है और एक खंड ऊपर हो गया है। इनमें से जो ऊपर हो गया है वो ऊर्ध्वपाती खंड है और जो नीचे हो गया है वो अवपाती खंड है। इनमें ऊर्ध्वपाती खंड कौन सा है? ये वाला, और ये अवपाती खंड। इनमें ये अवपाती और ये ऊर्ध्वपाती। तो भ्रंश तल के सहारे जब गति होती है दो चट्टानी खंडों में, उनमें जो ऊपर जाता है वो ऊर्ध्वपाती खंड और जो नीचे आता है वो अवपाती खंड होता है। इन ऊर्ध्वपाती और अवपाती खंडों के बीच ये जो भ्रंश तल है, इस भ्रंश तल को हम भित्ति या दीवार के रूप में देखें तो इसको दो नाम दे सकते हैं, शीर्ष भित्ति और पाद भित्ति। क्या नाम दे सकते हैं? शीर्ष भित्ति और पाद भित्ति। Hanging wall and foot wall. यदि दो चट्टानी खंडों में एक दूसरे की ओर गति हुई या एक दूसरे से विपरीत दिशा में गति हुई उसका जो परिणाम है वो आपको ऊर्ध्वपाती और अवपाती खंडों के रूप में मिलता है। ये मान लो इसमें हो गई तनाव बल और इसमें आ गया संपीड़न बल, और इसका रिजल्ट ये आया कि ये ऊर्ध्वपाती ब्लॉक और ये अवपाती ब्लॉक। और यहां पर स्थिति देखें तो एक दूसरे की ओर गति की है, उस स्थिति में ये ऊर्ध्वपाती ब्लॉक और ये अवपाती ब्लॉक। अब इनमें शीर्ष भित्ति और पाद भित्ति कौन सी होगी? जैसे ये जो फेस है इस खंड का, ये है पाद भित्ति, और इस चट्टानी खंड का ये जो फेस है ये क्या है? शीर्ष भित्ति। इसमें हम देखें तो इस चट्टानी खंड का ये जो भाग है, ये तल है, इसमें क्या है? शीर्ष भित्ति, और इस चट्टानी खंड का ये जो तल है, भ्रंश तल है, इसमें है पाद भित्ति। तो कौन से खंड के तल में शीर्ष भित्ति होगी और कौन से खंड के तल में पाद भित्ति होगी? दोनों भ्रंश तलों में से एक हिस्सा होगा किसका? हैंगिंग वॉल का, और एक हिस्सा होगा किसका? फुट वॉल का। इसका सीधा तरीका यही है कि भ्रंश तल के सहारे आप खुद खड़े होने की कल्पना कर लो। क्या हो जाओ? यहां खड़े हो जाओ। खड़े हो गए ना, तारो ही चित्र हो। अब देखो इस स्थिति में इस व्यक्ति का सिर नीचे वाले खंड में है और टांगे ऊपर वाले खंड में। तो ऊर्ध्वपाती खंड का तल तो क्या है? पाद भित्ति, और अवपाती खंड है उसका तल क्या है? शीर्ष भित्ति। इस दूसरे केस में देखो, इसमें जो ऊर्ध्वपाती खंड है उसका भ्रंश तल तो क्या है? शीर्ष भित्ति, और जो अवपाती खंड है उसका भ्रंश तल है वो क्या है? पाद भित्ति। तो किसी भ्रंश तल के सहारे चट्टानी खंडों की गति होने के बाद में आपको यह पूछा जाए कि शीर्ष भित्ति और पाद भित्ति की स्थितियां क्या है, ऊर्ध्वपाती खंड में है या अवपाती खंड में, तो आपको देखना है कि तनाव के कारण बना है या संपीड़न के कारण बना है, उससे पता चलेगा। और ये आप किसी भ्रंश को देखकर पता कर सकते हो कि वो तनाव से बना है या वो संपीड़न से बना है। ऐसा चित्र मिलेगा तो वो किससे बना है? संपीड़न से, और ऐसा चित्र मिलेगा तो वो तनाव से। अब एग्जामिनर आपके सामने जो डायग्राम बनाएगा वो इन दोनों को ऐसे अलग-अलग करके नहीं दिखाएगा।
वो आपके सामने जो डायग्राम बनाएगा वो इस रूप में बनाएगा। और अब आपको ऐसे डायग्राम को देखकर आइडिया लगाना है कि इसमें हुआ क्या है। अब ऐसी स्थिति में क्लियर पता आपको चलेगा कि ये वाली और ये वाली लेयर पहले एक ही थी, इसका मतलब ये वाला भाग इधर गया है, ये वाला भाग इधर गया है। इनको यहां पर आप एक तल के सहारे ऐसे काट सकते हो। अब इस तल के सहारे आप जैसे ही इनको यहां से काट रहे हो तो ये क्या है, भ्रंश तल। और इस भ्रंश तल के सहारे आपको पता चल रहा है कि ये वाला खंड, ये वाला खंड पहले एक सीध में था, ये दूर आए हैं, ये और ये भी एक सीध में था, ये दूर आए हैं, ये और ये एक सीध में थे, ये दूर आए हैं, ये और ये एक सीध में थे, ये दूर आए हैं। तो ऐसे चित्र को देखकर आपको पता चल जाना चाहिए कि इसमें तनाव हुआ है या संपीड़न हुआ है। दूसरा देखिए, एग्जामिनर संपीड़न हुआ है उस केस को आपके सामने कैसे प्रेजेंट कर सकता है।
अब दूसरा आपके सामने डायग्राम हो गया ये। अब इस केवल संरचना को देखकर आपको पता चलना चाहिए कि इसमें तनाव हुआ है या संपीड़न हुआ। देखो ये वाली लेयर है, इस जैसे संस्तर इस वाली में मिल रहे हैं और ये दोनों एक दूसरे को ओवरलैप कर रहे हैं। ओवरलैप तभी करेंगे जब एक दूसरे की ओर आएंगे, दूर जाएंगे तो बीच में गैप मिलेगा। जैसे यहाँ कहीं भी ओवरलैप नहीं है, ये यहाँ एंड हुआ, ये यहाँ एंड हुआ, दोनों एक दूसरे के ऊपर आपको नहीं दिख रहे हैं। इसमें संस्तर कैसे दिखेंगे, यहाँ और यहाँ एक जैसे दिख रहे हैं, ओवरलैप हो रखा है, यहाँ ओवरलैप हो रखा है, यहाँ ओवरलैप हो रखा है, यहाँ ओवरलैप हो रखा है। तो केवल इस ब्लॉक को देखकर आपको आइडिया लगाना पड़ेगा कि इसमें गति किस तरफ हुई है। अब आपको पूछे कि इसमें अवपाती कौन सा है और ऊर्ध्वपाती कौन सा है, ऐसे करके दिखाने में तो पता चल जाएगा आराम से, पता ही चल रहा है ये नीचे आया और ये ऊपर गया। लेकिन इसमें उसने ब्लॉक को पूरा एक ही साइज में बनाया, छोटा बड़ा बनाते ही तो आप समझ जाते हैं कौन सा ऊपर आया कौन सा नीचे। यहां से ये पता चल रहा है कि ये चट्टानी संस्तर इसके सहारे थोड़े से ऐसे नीचे खिसके, और इसमें ये पता चल रहा है कि या तो ये इसके नीचे दबा है या ये इसके ऊपर उठा है। तो इसमें हुआ है संपीड़न और इसमें हुआ है तनाव। ये खंड ऊर्ध्वपाती है या अवपाती है? हाँ, ऊर्ध्वपाती, और ये अवपाती। ये और ये ऊर्ध्वपाती। ये ऊपर चढ़ा है, ये नीचे आया है, ये ऊपर गया है, ये नीचे आया है। तो पहली बात तो आपको पहचान करती, करनी होती है ऊर्ध्वपाती खंड कौन सा है और अवपाती खंड कौन सा है। उसके बाद में आपको देखना है कि दोनों खंडों के बीच में जो तल है उस तल में, उस तल में शीर्ष भित्ति कौन सी है और पाद भित्ति कौन सी है। मान लीजिए एक ही चट्टान टूटी है, टूटने से उसके दो टुकड़े हुए, दो फेस बन गए हैं उसके, लेकिन उनमें से शीर्ष कौन सा है और उनमें से पाद कौन सा है, हैंगिंग कौन सा है और फुट कौन सा है। तो इसका देखने का सीधा एक ही तरीका है, जो भ्रंश तल है उसके सहारे किसी ऊर्ध्वाधर खड़े व्यक्ति की कल्पना करो, उसका सिर जिस खंड में आएगा उसी खंड की जो तल है वो कहलाएगी शीर्ष भित्ति, और उसके पैर जिस खंड में आएंगे उसी खंड का तल कहलाएगा क्या, पाद भित्ति। अब जैसे यहां कोई व्यक्ति खड़ा हो गया तो ऐसी स्थिति में इसका सिर इस खंड में है और इसका पैर इस खंड में है। ऊर्ध्वपाती खंड में क्या है, है? ऊर्ध्वपाती कौन सा है इनमें से? ये है। ऊर्ध्वपाती में क्या है? पैर है। अवपाती में क्या है? शीर्ष है। तो अवपाती खंड का तल तो है क्या? शीर्ष भित्ति, और ऊर्ध्वपाती खंड का तल है क्या? पाद भित्ति। अब दूसरा केस, ये व्यक्ति यहां खड़ा हो गया, ये तो वैसे ही खड़ा है भ्रंश तल के सहारे, लेकिन भ्रंश तल के सहारे दोनों खंडों की गति कैसे हुई है उससे पता चलता है कि भ्रंश तनाव से बना है या संपीड़न से बना है, और तब पता चलेगा कि ऊर्ध्वपाती ब्लॉक कौन सा होगा, अवपाती कौन सा होगा, और शीर्ष भित्ति किसमें और पाद भित्ति किसमें है। अब इसमें बताओ ऊर्ध्वपाती कौन सा है? ये वाला, और अवपाती ये वाला। सिर किसमें है? ऊर्ध्वपाती में, और टांग किसमें है? अवपाती में। तो ऊर्ध्वपाती खंड का जो भ्रंश तल है वो तो है शीर्ष भित्ति, और अवपाती खंड का तल है वो है क्या? पाद भित्ति। इस बात को हम ऐसे देख लें चाहिए, ये दो चट्टानी खंड है, यदि इनमें भ्रंश तल ठीक ठीक ऊर्ध्वाधर है तब तो इसमें शीर्ष भित्ति और पाद भित्ति होंगी ही नहीं, क्योंकि भ्रंश तल के सहारे आप लंबवत कल्पना कर लो तो इसके सहारे लंबवत खड़ा होगा तो सिर भी दोनों में आएगा और पांव भी दोनों में आएंगे। यहाँ किसी आदमी को फिट करने की बात नहीं होती है। ये चट्टानी खंड अगर तिरछे भ्रंश तल के सहारे खिसकते हैं तभी आपको देखना है कि उसमें से शीर्ष भित्ति यानी लटकती भित्ति कौन सी और नीचे वाली पाद भित्ति कौन सी है। अगर ऐसे ये भ्रंश तल है और ऐसे खिसक रहे हैं तो इसमें तो दोनों पैरेलल हैं, इसमें कहां शीर्ष भित्ति और पाद भित्ति देखनी। इसमें आप ऊर्ध्वपाती और अवपाती जरूर देख सकते हो, जैसे ये ऊर्ध्वपाती और ये अवपाती। अब मान लीजिए ये भ्रंश तल है, एक तो गति हुई ये तनाव है या संपीड़न है? है? तनाव है, और एक गति हुई ये संपीड़न। पहले तनाव की बात कर लेता हूं। ये तनाव गति हुई, ऊर्ध्वपाती खंड कौन सा है? ये वाला, और अवपाती ये नीचे गया। अब इनके सहारे यदि कोई व्यक्ति खड़ा होता तो उसका सिर कौन से में आता? अवपाती में, और टांगे किसमें? ऊर्ध्वपाती। तो जब तनाव से भ्रंश बनता है तो अवपाती खंड में शीर्ष भित्ति होती है और ऊर्ध्वपाती खंड में पाद भित्ति होती है। और ये हो रहा अब इसका संपीड़न हो गया। ऊर्ध्वपाती खंड कौन सा है? ऊपर वाला, और अवपाती नीचे वाला। इस भ्रंश तल के सहारे कोई व्यक्ति खड़ा हो तो उसका सिर किसमें है? ऊर्ध्वपाती में, और टांगे किसमें? अवपाती में। तो यदि संपीड़न से भ्रंश बनता है तो ऐसे भ्रंश में ऊर्ध्वपाती खंड में शीर्ष भित्ति और अवपाती खंड में पाद भित्ति होती है। और यदि तनाव से बनता है तो ऊर्ध्वपाती खंड में पाद भित्ति और अवपाती खंड में शीर्ष भित्ति। और दूसरी बात यह है कि इनको रटना नहीं है, हाँ नहीं आदमी उल्टो हो जाएगा। आपको ये डायग्राम बनाने की भी जरूरत नहीं, ये बना के देख लेना। ये तनाव हुआ है, ये संपीड़न हुआ है, इतनी चीज पहचान जाएंगे। और फिर उसके सारे व्यक्ति को खड़ा करके देख लें कि अवपाती खंड में क्या गया है, ऊर्ध्वपाती खंड में क्या गया है। तो जैसे ही तनाव वाली स्थिति होगी उसमें तो जो ऊपर वाला भाग है वो नीचे जाता है, तो सिर वाला भाग नीचे चला जाएगा अवपाती खंड में, और जिन पे पैर हैं वो भाग ऊंचा रह जाएगा किसमें? ऊर्ध्वपाती खंड में। और यदि दबाव पड़ता है तो जिस भाग की तरफ सिर है वही ऊंचा उठ जाएगा। ऊर्ध्वपाती खंड में शीर्ष भित्ति और अवपाती खंड में रह जाएंगी क्या? पाद भित्ति। तो देखो भ्रंश के अंगों में भी सबसे पहले हमने बात की किसकी? भ्रंश रेखा की। वह रेखा जिसके सहारे दो चट्टानी खंडों में आपको गति दिखाई देगी, और वह तल जिसके सहारे वे दोनों खिसकेंगे उसको कहा जाता है भ्रंश तल। भ्रंश तल के सहारे दो खंडों के खिसकने से दोनों खंडों में से एक तो बन जाएगा ऊर्ध्वपाती और एक बन जाएगा अवपाती।
अगर ऐसे साइड में खिसके तब नहीं बनेगा। इनमें से ऊर्ध्वपाती कौन सा है, अवपाती कौन सा है? है? हाँ, कोई सा भी नहीं है। ये इनका विस्थापन ही किस दिशा में हुआ है? क्षैतिज दिशा में हुआ है। जब ऊर्ध्व दिशा में विस्थापन होगा तभी ऊर्ध्वपाती और अवपाती खंड बनेंगे। यदि दो चट्टानी खंड एक दूसरे के पैरेलल ऐसे खिसक रहे हैं तो न तो कोई ऊर्ध्वपाती और न कोई ऊर्ध्वाधर विस्थापन होगा, तभी ऊर्ध्वपाती और अवपाती बनेंगे। ऊर्ध्वाधर विस्थापन होता है वो नति की दिशा में और क्षैतिज होता है वो नतिलंब की दिशा में। अभी आगे आएगा ये बात भी। अगर तिरछे भ्रंश तल के सहारे, ऊर्ध्वाधर भ्रंश तल के सहारे विस्थापन होगा या तिरछे भ्रंश तल के सहारे विस्थापन हो रहा है, ये आपको देखना। ऊर्ध्वाधर के सहारे हो चाहे तिरछे के सहारे हो, यदि गति ऊर्ध्वाधर हो, जैसे ये भ्रंश तल कैसा है ऊर्ध्वाधर, और ये भ्रंश तल कैसा है तिरछा, इस ऊर्ध्वाधर भ्रंश तल के सहारे ये गति कैसी है ऊर्ध्वाधर, और इस झुके हुए भ्रंश तल के सहारे ये गति कैसी है ऊर्ध्वाधरी। ये भी ऊर्ध्वाधरी है और ये भी ऊर्ध्वाधरी। इस ऊर्ध्वाधर भ्रंश तल के सहारे ये गति कैसी है क्षैतिज, और इस झुके हुए भ्रंश तल के सहारे ये गति कैसी है क्षैतिज। तो गति ऊर्ध्वाधर होगी तभी बनेंगे कौन से खंड? ऊर्ध्वपाती और अवपाती खंड। तो आपको किसी सामान्य भ्रंश में, तनाव वाले में या एक दूसरे की ओर दबाव वाले भ्रंशों में ये देखना है कि ऊर्ध्वपाती खंड कौन सा होगा और अवपाती खंड कौन सा होगा। जैसे ये तो है ऊर्ध्वपाती खंड और ये है अवपाती खंड। ये है कौन सा? ऊर्ध्वपाती खंड, और ये है कौन सा? अवपाती खंड। अच्छा, ये जो ऊर्ध्वाधर गति होती है, इस गति को हम बोलते हैं थ्रो। क्या बोलते हैं? थ्रो बोलते हैं। तो इनके नाम के संदर्भ में ही आप केवल गति नहीं, इनको थ्रो से ही याद कर लें, ताकि ये याद रहे कि ऊर्ध्वाधर गति को हम थ्रो कहेंगे। इसको कह दें अप थ्रो और इसको कह दो डाउन थ्रो। थ्रो के साथ याद कर लो, अप थ्रो और डाउन थ्रो। तो उससे क्या पता चला कि जो ऊर्ध्वाधर गति होगी वो क्या होगी? थ्रो होगी। क्या होगी? थ्रो कहा जाएगा उसको।
तो यदि दो चट्टानी खंडों में तनाव के कारण एक ऊपर उठ जाता है, एक नीचे उठ जाता है, यानी थ्रो गति हो जाती है, तो एक अप थ्रो है और एक डाउन थ्रो, एक ऊर्ध्वपाती और एक अवपाती, और संपीड़न हो रहा है तो भी एक ऊपर जाएगा एक नीचे जाएगा, एक अप थ्रो होगा एक डाउन थ्रो होगा, यानी एक ऊर्ध्वपाती और एक अवपाती। अब ये देखना है कि हैंगिंग वॉल किसमें होगी और फुटवॉल किसमें होगी। हैंगिंग वॉल और फुटवॉल ये भ्रंश तल के सहारे एक खड़े व्यक्ति की कल्पना करने से पता चलेगा। यदि तनाव के कारण ये जो दूर दूर जाने वाली गति है ये क्या है? तनाव, और ये एक दूसरे की ओर आने वाली है क्या है? संपीड़न। यदि तनाव के कारण कोई खंड एक दूसरे से दूर जा रहे हैं और ऊर्ध्वाधर गति कर रहे हैं, कौन सी? ऊर्ध्वाधर, तो ऐसी स्थिति में जो अप थ्रो ब्लॉक है उसमें तो रह जाएंगी टांग, और डाउन थ्रो ब्लॉक है उसमें शीर्ष। तो अवपाती खंड में क्या है? शीर्ष भित्ति, और ऊर्ध्वपाती खंड में क्या है? पाद भित्ति। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि ये तो है क्या? पाद भित्ति, और ये है क्या? शीर्ष भित्ति। इस कंडीशन में यहां देखें तो ये जो अप थ्रो ब्लॉक है इसमें तो क्या है? शीर्ष भित्ति, और ये डाउन थ्रो ब्लॉक है इसमें क्या है? पाद भित्ति। ये ऊर्ध्वपाती और ये अवपाती, और ये ऊर्ध्वपाती और ये। अब जैसे हमने ये सारी बात सीखी नहीं होती और ऐसे ही आपको कोई पूछ ले कि शीर्ष भित्ति ऊर्ध्वपाती खंड में होती है या अवपाती खंड में होती है, तो आपके दिमाग में क्या आएगा कि सिर तो ऊपर ही होना चाहिए। लेकिन ऊपर ऊर्ध्वपाती खंड गया कैसे है ये डिपेंड करेगा, यानी सिर वाला भाग ही ऊपर उठा है या पैरों वाला भाग ऊपर उठा है, या सिर वाला भाग नीचे चला गया है या सिर वाला भाग ऊपर उठ गया। तो देखो जब तनाव गति होगी दूर जाने वाली तो सिर वाला भाग नीचे चला जाएगा, और दबाव गति होगी तो सिर वाला भाग और ऊंचा उठ जाएगा। तो दबाव गति से शीर्ष भित्ति ऊपर रह जाती है और तनाव गति से शीर्ष भित्ति नीचे चली जाती है। ये बात हुई किसके बारे में? शीर्ष भित्ति और पाद भित्ति के बारे में। अब दूसरी चीज एक देखिए, यहां पर ये जो विस्थापन हुआ है इन खंडों का, ये दो तरफ हुआ है। एक तो ये एक दूसरे से दूर भी गए हैं और एक दूसरे की तुलना में ऊंचे नीचे भी हो गए। तो ऐसी स्थिति में अब आपको इसके दो अंग और देखने, कितने हो गए थे? तीन, ये हो गए कितने? चार। अब देखिए ये नाम परीक्षा में आएगा इंग्लिश में ही, हीव व थ्रो। हीव तो क्या है? क्षैतिज गति, और थ्रो क्या है? ऊर्ध्वाधर गति। तो दो खंड एक दूसरे से दूर जाएं या एक दूसरे के पास आए, चाहे ये मान लीजिए एक चट्टानी खंड और ये दूसरा चट्टानी खंड, और एक में हमें गति दिखानी है कौन सी? तनाव वाली, और एक में दिखानी है संपीड़न वाली। ये तो दिखा दें तनाव की और ये दिखा दें संपीड़न की। रिजल्ट क्या आया? अब अभी तक की जो बातें कर रहे थे वो सारी इसमें रिपोर्ट कर, रिपीट कर लो चाहे। भ्रंश रेखा, भ्रंश तल, ऊर्ध्वपाती खंड, अवपाती खंड, शीर्ष भित्ति, पात भित्ति, यहां तक की बातें कंप्लीट। अब देखो इस तनाव गति के कारण ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा पहले दोनों कहां थे? एक ही जगह थे। मैं इस पूरी लाइन को एक ही रंग से दिखा दूं। और दूसरी बात, ये जो भ्रंश तल है इसको एक दूसरे रंग से दिखा। तो देखो ये वाला जो बिंदु है, ये वाला और ये वाला दोनों पहले आपस में जुड़े हुए थे। अब इन दोनों बिंदुओं के बीच में गैप देखो, दो तरीके का गैप देखो, एक तो देखो कैसा क्षैतिज और एक देखो ऊर्ध्वाधर। अब देखो क्षैतिज गैप कितना आया है, इतनी दूरी का आया, ये यहां है और ये यहां है, इतनी दूरी का आया। ये जो तय की गई दूरी है इसका नाम है क्या? हीव है। अब देखो ऊर्ध्वाधर देखिए, ये बिंदु यहां था, ये इसके पास यहीं था, ये इतना नीचे आया है। तो मूल रूप से देखा जाए तो इसने इतनी दूरी ऊर्ध्वाधर दिशा में तय कर ली है। अब ये जो ऊर्ध्वाधर दिशा में तय की है इसका तो नाम है क्या? थ्रो। और ये जो क्षैतिज दिशा में तय की है इसका नाम है क्या? हीव। तो भ्रंश तल के सहारे, परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है, भ्रंश तल के सहारे चट्टानी खंड की क्षैतिज गति को क्या कहा जाता है? हीव। भ्रंश तल के सहारे चट्टानी खंड की ऊर्ध्वाधर गति को क्या कहा जाता है? थ्रो कहा जाता है। दूसरी बात, ये जो विस्थापन हुआ है इस विस्थापन को हम कहते हैं सर्पण। क्या बोलते हैं? सर्पण। अभी हीव और थ्रो की हम बात करें तो देखिए, ये भ्रंश तल के सहारे दोनों चट्टानी खंडों के बिंदु पहले एक ही जगह थे और ये इनके बीच में गति हुई, तो देखो नीचे भी आया है और यहां पर हम देखें तो एक ही जगह थे बिंदु, उसकी तुलना में क्षैतिज भी खिसका हो गया, यानी ऐसे भी खिसका हुआ है और ऊर्ध्वाधर भी हुआ है। तो जो ऐसे खिसका हुआ है क्षैतिज दिशा में, ये दोनों खंड एक ही जगह हैं और ऐसे करते करते आए तो इनके बीच में आपको गैप मिल रहा है एक। क्षैतिज वाला तो क्या है? हीव, और जो ऊर्ध्वाधर दूरी तय कर ली वो क्या है? थ्रो है। अब इसके बाद में हीव और थ्रो के बाद में अगली चीज आपको सीखनी है वो है सर्पण। पांच हो गई क्या? सर्पण या हम कह दें स्लिप। दोनों चट्टानी खंड एक दूसरे के सहारे स्लिप होंगे तो तीन तरीके से हो सकते हैं। एक तो नति सर्पण, डिप स्लिप। दूसरा सर्पण हो सकता है नतिलंब सर्पण, स्ट्राइक स्लिप।
और तीसरा सर्पण हो सकता है विकर्ण, विकर्ण सर्पण, डायगोनल स्लिप। चट्टानी खंडों की यदि ऊर्ध्वाधर गति हो तब तो क्या है? Dip slip. क्षैतिज गति हो तो क्या है? स्ट्राइक स्लिप। और दोनों एक साथ हो तो तब है विकर्ण। देखो ये दो चट्टानी खंड और ये इनके बीच में गति हुई, क्या है ये? नति सर्पण है। नति की दिशा में हुई है, डिप की दिशा में, चाहे तिरछा हो तो भी क्या हुई है? नति सर्पण, नति सर्पण। ये सब जो गति हो रही है ये क्या है? नति सर्पण। चाहे एक दूसरे की ओर हो रही है, चाहे एक दूसरे से दूर हो रही है। यदि ऊर्ध्वाधर हो रही है तो क्या? नति। और यदि दो चट्टानी खंडों की एक दूसरे के क्षैतिज गति हो तो नतिलंब सर्पण। यानी नति की दिशा में गति हो तो नति सर्पण, और नतिलंब की दिशा में सर्पण हो तो नतिलंब सर्पण। अब समझ में आ गया नतिलंब, ये नति की दिशा और ये नति लंब की दिशा। तो नतिलंब की दिशा में सर्पण हो तो नतिलंब। और यदि कोई चट्टानी खंड एक दूसरे के सहारे ऐसे खिसके, ऐसे, तो नीचे भी गया और साइड में भी गया, यानी नति की दिशा में भी गया और नति लंब की दिशा में भी गया, दोनों तरफ गया तो क्या है? विकर्ण सर्पण। तो दो चट्टानी खंड एक दूसरे के सहारे तीन तरीके से खिसक सकते हैं, नति की दिशा में, नति लंब की दिशा में और तिरछा, यानी नति और नति लंबीय गति दोनों करते हुए, तो उसको हम कह देते हैं कौन सा? विकर्ण सर्पण। भ्रंश के इन सारे अंगों के अलावा आपको जो विस्थापन हुआ है उसके सहारे कुछ कोण आपको ज्ञात करने होते हैं। ये जो सर्पण हुआ है ये नति के सहारे या नति लंब के सहारे या तिरछा, तो आपको देखना है कि विस्थापन कितने डिग्री पर हुआ है, कितने डिग्री के कोण पर हुआ। तो यहां हम अगली चीज याद करेंगे, भ्रंश की नति। भ्रंश की नति का मतलब क्या है? किसी चट्टानी खंड में भ्रंशन की क्रिया होने से उसका जो भ्रंश तल है वो क्षितिज के साथ क्या कोण बनाता है। चाहे तो यहीं से नाप लें हम ये वाला, चाहे हम इस बात को ऐसे कह दें कि ये वाला एंगल क्या है। तो क्षितिज के साथ में भ्रंश तल का बनने वाला कोण कहलाता है क्या? नति। अब इस नति में देखिए दूसरा आपको एक और एंगल देखना है। भ्रंश तल के शीर्ष भाग से यदि हम कोई ऊर्ध्वाधर लाइन खींचें तब ये जो एंगल बनेगा इसका नाम है उन्मन। क्या नाम है? उन्मन। ये एंगल तो क्या है? डिप, और ये वाला एंगल है हेड, या हम कह दें क्या? उन्मन कोण। और ये कोण कौन सा है? नति कोण। आपको किसी भ्रंश तल के सहारे चट्टानी खंडों की गति होती है और ये कह दे कि कोई एक भ्रंश तल के सहारे चट्टानी खंड जब खिसकते हैं तो भ्रंश तल की नति का कोण 35 डिग्री है, तो उस भ्रंश तल का उन्मन कोण क्या होगा? हा? अब जिसको समकोण त्रिभुज आता है वो बता देगा। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? हम्म, 180। अगर हम भ्रंश तल के शीर्षस्थ बिंदु से ऊर्ध्वाधर लाइन खींचें तब ये इस पूरे त्रिभुज में ये जो एंगल होगा वो कैसा होगा? 90 डिग्री का। तो ये दोनों कोण मिलकर हमेशा कितने होंगे? 90 डिग्री के होंगे। यानी नति और उन्मन कोणों का योग हमेशा 90 डिग्री होगा। तो आपको एक दिया जाएगा और दूसरा पूछेंगे कि नति कोण का मान ये है, उन्मन कोण का बताओ, या उन्मन कोण का दे देंगे और नति कोण का पूछ लेंगे कि हेड का मान ये है और डिप का बताओ, और डिप का ये है तो हेड का बताओ। ये कुछ भ्रंश के संदर्भ में भ्रंश तल उसके विस्थापन से संबंधित कुछ एक शब्दावली है, कुछ एक अंग है जिनके बारे में आपको पूछा जाता है। सारी बात को आपको एक ही बार में यदि समझनी है, ये दो चट्टानी खंड है, ये एक दूसरे से अलग होंगे यहां से। ये क्या है? भ्रंश रेखा, और भ्रंश रेखा के सहारे हम दोनों चट्टानी खंडों के बीच में देखें, ये क्या है? भ्रंश तल। भ्रंश तल के सहारे ये गति कर सकते हैं तनाव, या ये गति कर सकते हैं संपीड़न। भ्रंश तल के सहारे गति करने से भ्रंश तल आपको दिखने लग जाएगा। तनाव गति करें चाहे संपीड़न करें, एक खंड ऊपर जा सकता है, एक खंड नीचे जा सकता है। ऊपर जाएगा वो ऊर्ध्वपाती खंड, नीचे जाएगा वो अवपाती खंड। भ्रंश तल के सहारे खड़े व्यक्ति के आधार पर आपको डिसाइड करना है कि ऊर्ध्वपाती खंड में शीर्ष भित्ति है या पाद भित्ति है, या अवपाती खंड में शीर्ष भित्ति है या पाद भित्ति है। दूसरी बात, उसका जो विस्थापन हुआ है वो दो दिशाओं में हो सकता है, या तो कई बार एक ही दिशा में होता है। यदि भ्रंश तल ऊर्ध्वाधर है और ऐसे विस्थापन हुआ तो सिर्फ क्या है, सिर्फ नति की दिशा में हुआ, यानी सिर्फ थ्रो। क्या है, सिर्फ थ्रो है और कुछ नहीं है, हीव नहीं है। अगर इस तरीके से हुआ है तो थ्रो बिल्कुल ही नहीं है, क्या है, सिर्फ हीव है, क्षैतिज है, नतिलंब की दिशा में। ऐसे विस्थापन हुआ है तो इसमें हम देखेंगे कि हीव भी है और थ्रो भी है, यानी क्षैतिज विस्थापन भी है और ऊर्ध्वाधर विस्थापन भी है, उनको हम कहते हैं हीव व थ्रो। फिर ये जो दोनों एक दूसरे के सहारे खिसके हैं इसको हम बोलते हैं सर्पण। यदि सीधा ऊर्ध्वाधर दिशा में हुआ नति की दिशा में तो नति सर्पण, सीधा क्षैतिज दिशा में हुआ तो नतिलंब सर्पण, और दोनों दिशाओं में एक साथ हुआ तो विकर्ण सर्पण, विकिरण नहीं, विकर्ण सर्पण। अब भ्रंश तल का सहारे हम क्षैतिज के साथ कोण नापें तो भ्रंश तल क्षैतिज के साथ जो कोण बनाता है वो नति, और भ्रंश तल के शीर्ष भाग से, चाहे भ्रंश तल के शीर्ष भाग से खींच लो, चाहे भ्रंश तल के इस भाग से खींच लो, यहां से खींच लो, चाहे ऊर्ध्वाधर रेखा खींचो, इस ऊर्ध्वाधर रेखा के सहारे ये भ्रंश तल जो एंगल बनाएगा उसका मान होगा क्या, हेड या उन्मन। चाहे यहां खींच लो, यहां खींचोगे तो यहां जो बनेगा वो नब्बे में से जितना ये छोड़ेगा उतना ही बनेगा। तो उस कोण को कहते हैं उन्मन, और उन्मन और नति का योग हमेशा होता है कितना, नब्बे डिग्री होता है।